अब तक कायनात में सबसे सर्द तरीन मुकाम दी बूम निबोला दरियाफ्त हुआ है, जो हमारी ज़मीन से 5000 लाइट ईयर की दूरी पर है। ये उन्नीस सौ पचानवे में दरियाफ्त हुआ और इस पर ठंड की शिद्दत मनफी दो सौ इकहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड है, जो दर्जा ज़ीरो से सिर्फ एक डिग्री ज़्यादा गर्म है। ये अब तक दरियाफ्त होने वाला वो वाहिद निबोला है जो बिग बैंग की पसे पुश्त होने वाली रोशन ताबकारी से भी ज़्यादा सर्द है। jahannam में जहां आग का अजाब होगा वहां सख्त ठंडक या बर्फ़ का अजाब भी होगा। इसके मुतालिक बाज़ नसूस में इशारा मिलता है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, jahannam ने अपने रब से शिकायत की कि ए मेरे रब, मेरे ही एक हिस्से ने दूसरे को खा लिया है। अल्लाह ताला ने इसे दो सांसों की इजाज़त दी, एक सांस सख्त सर्दी में और एक सख्त गर्मी में। तुम इंतहाई गर्मी और इंतहाई सर्दी जो इन मौसमों में देखते हो, इसका यही सबब है। jahannam में जहां शदीद गर्मी होगी वहीं इसमें मौजूद एक ऐसी सर्द वादी भी है जिसकी सर्दी की शिद्दत का कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। इसे ज़ुमहरीर पुकारा जाता है। ज़ुमहरीर jahannam का एक ऐसा मुकाम है जहां जहन्नुमियों का जिस्म इसकी सख्त ठंड की वजह से टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। दोज़खियों की हड्डियां टूटने की आवाज़ सुनाई देगी। हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, jahannam में ठंडी है जिसका नाम ज़ुमहरीर है, इसमें दाखिल होने से दोज़खियों के गोश्त गिर पड़ेंगे। हज़रत मुजाहिद रहीमुल्लाह फरमाते हैं कि ज़ुमहरीर एक ऐसा अजाब है कि इसकी ठंड को बर्दाश्त करने के अहल jahannam को ताकत नहीं होगी। अब्दुल मलिक बिन उमैर कहते हैं कि मुझ तक ये बात पहुंची है कि जहन्नुमी jahannam के दारोगा से फरियाद करते हैं कि हमें jahannam के किनारों की तरफ निकाल दे, तो वो इन्हें इधर को निकाल देगा, बस इन्हें ठंड और ज़ुमहरीर कत्ल करेगा, तो वो दोबारा jahannam की तरफ लौटेंगे, यानी ठंड की सख्ती की वजह से दोबारा jahannam में लौट जाएंगे। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अहले jahannam गर्मी से जब फरियाद करेंगे तो उनकी फरियाद रसी ऐसे ठंडी हवा से की जाएगी जो हड्डियों तक को फाड़ डालेगी, जिसकी तकलीफ से घबरा कर वो फिर से आग को तलब करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गर्मी के मौसम में शदीद गर्मी का दिन होता है तो अल्लाह अपना कान और आंख ज़मीन की तरफ लगा देते हैं। जब कोई बंदा कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, आज के रोज़ इतनी गर्मी, या अल्लाह मुझे jahannam ki aag से पनाह दे, तो अल्लाह पाक jahannam से फरमाता है कि मेरे बंदों में से एक बंदे ने मुझसे पनाह तलब की है, मैं तुझे यानी jahannam को गवाह बनाता हूँ कि मैंने इसे पनाह दे दी। और जब शदीद सर्दी का दिन होता है तो अल्लाह पाक अपना कान और आंख ज़मीन की तरफ लगा देते हैं। जब कोई बंदा कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, आज के रोज़ कितनी सर्दी है, या अल्लाह मुझे jahannam के तबके ज़ुमहरीर की सर्दी से बचा ले, तो अल्लाह jahannam से फरमाता है कि मेरे बंदों में से एक बंदे ने मुझसे तेरे तबके ज़ुमहरीर से पनाह तलब की है, तुझे यानी jahannam को गवाह बनाता हूँ कि मैंने इसे पनाह दे दी। जिस तरह आग इंसानी जिस्म को जला देती है, इसी तरह शदीद सर्दी भी इंसानी जिस्म को जला देती है। इसलिए jahannam में शदीद सर्दी का भी अजाब होगा। ज़ुमहरीर में इस कदर शदीद सर्दी होगी कि इसका इल्म सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है, लेकिन ये सर्दी चूँकि अजाब देने के लिए होगी, लिहाजा इस सर्दी से तो बहरहाल कहीं ज़्यादा होगी जो इस दुनिया के सर्द से सर्द खित्ते में दिसंबर और जनवरी के महीनों में हो सकती है, जिसका मुकाबला करने के लिए गर्म लिबास, कंबल, लिहाफ, हीटर, आग की अंगीठियाँ, गर्म से गर्म खाने पीने की अशिया और ना जाने किस किस चीज़ का एहतमाम किया जाता है। तब भी ज़रा सी बेएहतियाती इंसान को फ़ौरन किसी न किसी आर्ज़े में मुब्तला कर देती है। बेएहतियाती तदाबीर के बगैर नंगे बदन इंसान को दुनिया की सर्दी बर्दाश्त करनी पड़े तो वो भी अजाब से कम नहीं। हालांकि इरशाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक दुनिया की सर्दी महज jahannam के अंदरूनी सांस से पैदा होती है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि महज jahannam के अंदरूनी सांस से पैदा होने वाली सर्दी अगर इंसान के लिए इस कदर नाकाबिले बर्दाश्त है तो फिर jahannam के अंदर सर्दी के तबके ज़ुमहरीर में इंसान की क्या कैफियत होगी। अल्लाह पाक ने इंसान को बड़ा ही नरम नाजुक और एहसास जिस्म अता फरमाया है। इस कदर नरमो नाजुक के सिर्फ 35 डिग्री और 37 डिग्री के दरमियान वो सेहतमंद रहता है। इस दर्जा हरारत से कम या ज़्यादा दोनों बीमारी की अलामत हैं। अगरचे अगर जिस्म का दर्जा हरारत 35 से कम होकर 26 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाए तो इंसान की मौत वाक़ हो जाती है। और अगर ये दर्जा हरारत शदीद सर्दी की वजह से जिस्म के किसी हिस्से में मनफी छः अशारिया या सात पाँच डिग्री सेंटीग्रेड या बीस डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाए तो जिस्म का वो हिस्सा सर्दी के बाद जल कर या गल सड़ कर फौरन अलग हो जाता है, जिसे तिब्बी इस्लाम में फ्रोन्स हाइट कहा जाता है। लम्हे भर के लिए फ़र्ज़ कीजिए कि ज़ुमहरीर में सिर्फ इस कदर सर्दी होगी जिससे इंसान का दर्जा हरारत मनफी छः अशारिया सात डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाए तो इस अजाब की कैफियत क्या होगी कि जिंदा इंसान का जिस्म सर्दी की शिद्दत से रेत की तरह बिखर कर ज़रा ज़रा हो जाएगा और फिर इसे नए सिरे से जिस्म दिया जाएगा और फिर इसे जान दे दी जाएगी। जब तक वो ज़ुमहरीर में रहेगा इसे अजाब अलीम में मुब्तला रखा जाएगा। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आग ने अपने रब के सामने शिकायत की और कहा, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे एक हिस्से ने दूसरे को खा लिया है, अब मुझे सांस निकालने की इजाज़त दीजिए। तो अल्लाह पाक ने इसे दो सांस निकालने की इजाज़त दी, एक सर्दी में और एक गर्मी में। ये जो तुम गर्मी की सख्ती पाते हो ये jahannam की हरारत है, और ये जो तुम सर्दी की हरारत पाते हो ये jahannam की ज़ुमहरीर की सर्दी है। ज़ुमहरीर का अजाब इन लोगों पर आएगा जो सर्दियों में नमाज इसलिए छोड़ देते हैं कि शदीद सर्दी में वज़ू करना मुश्किल होता है और इस शदीद सर्दी में लिहाफों को वो छोड़ नहीं पाते और आराम के मज़े लेते हैं। तब अल्लाह पाक ऐसे लोगों को ज़ुमहरीर की सर्दी का अजाब चखाएगा जो jahannam की भड़कती हुई आग से भी ज़्यादा सख्त होगी, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी इस आग को समुद्र ने धोया तब जाकर ये इतनी ठंडी हुई, वरना तुम इससे नफा ना उठा सकते। और ये jahannam की आग का सत्तरवां हिस्सा है। एक और जगह इरशाद फरमाया कि अगर jahannam से आग का एक डोल ज़मीन के दरमियान रख दिया जाए तो ये मशरिक और मगरिब के दरमियान की तमाम चीज़ों को अपनी बदबूदार हवा और सख्त गर्मी से दुखी कर दें। और jahannam के शरारों में से एक शरारा मशरिक में मौजूद हो तो इसकी गर्मी मगरिब में रहने वालों को जा पहुंचेगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इस मस्जिद यानी मस्जिद नबी में एक लाख या इससे भी ज़्यादा आदमी हों तो इनमें से एक जहन्नमी हो और वो सांस निकाले और इसका सांस इन मस्जिद वालों को ये इनसे ज़्यादा को पहुंच जाए तो इस सब को जला डाले। अगर jahannam से मशरिक में सुराख दिया जाए तो अहले मगरिब का दिमाग पिघल जाए। अल्लाह पाक हमें दुनिया और आखिरत में सर्दी और गर्मी के अजाब से महफूज फरमाए, आमीन। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।